तुदेश बर के दस से जादा राज्यों में बॉन्सून का तांडव दिखाई दे रहा है भारी बारिश के बार जहां शेह शेह सहलाब का मंजर है वहीं तमाम नदिया इस वक्त उफान पर है और अपने किनारे बसी आबादी और मकानों को जाड़ने पर आमादा हैं सबसे बड़ा से लाभी संकर इस वक्त कुजरात पर मंदरा रहा है जहां आठ जिलों में भारी बारिश के बाद भालात गंभीर बने होएं खराब हो रहे हैं तो पूरे देश में किस तरीके से बाड़ बारिश का कहर बरप रहा है यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं चाहे गुजरात हो तुराकर्ण, हिमाजर प्रदेश, महराज, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, असाम, जमु कश्मीर औ पानी को साथ बहते हुए नजर आ रहे हैं इस्थानों पर यानि की हालात अमीरी राजकोट में गंभीर बने हुए हैं, वहाँ पर स्कूल कॉलेजिस को एतियातन बंद कर दिया गया है ये राजकोट की ही तस्वीर आप देख रहे हैं, लगातार हो रही बारिश के बीच, कैसे अब इमार्ते और बिल्डिंग्स इस पानी की चपेट में हैं, जगा जगा पानी भरा हुआ दिखाई दे रहा है, उपर से भी पानी बरसने के कारण, इस वक्त इस पानी की निकास पी नहीं हो सकी है, गोपी घांगर हमाई सरयोगी इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जो रही है, गोपी राजकोट में क्या हालात बने हुए हैं? कि जो आजी बांध है, उसके चार गेट को खोला गया है, दरसल जिस तरीके से बारिश लगातार वहाँ पे हो रही है, करीब साथ इच तक ये बारिश हुई है, लेकिन नेहा आपको मैं दिखाती हूँ कि बारिश के बाद का तबाही का जो मनजर होता है, वो कितना खतरनाक होता है, कल आहमदाबाद में बारिश हुई थी और आहमदाबाद में बारिश के बाद इसी कॉंपलेक्स में दो गाडिया तैरती हुई दिखी थी, आज आपको ये दिखाते हैं कि किस तरीके से पानी तो उतर गया है, लेकिन अब तबाही का जो मनजर है, वो यहाँ पे द किसी की घर के फनीचर की दुकान है, इन सभी दुकानों को करोडो रूपे का नुकसान जेलना पड़ रहा है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा तबाही का मनजर, कल पहले मनजिल तक यहाँ पे पानी भरा हुआ था, यह दोनों गाडिया, आपको याद होगा कि विज पारी यहाँ पे महजूद है, उनसे बात करते हैं, यह बताए कितना नुकसान हुआ है आप लोगों का? पीतक तर तो मैं तो मैं तो मेरी शॉप है, यहाँ पे मेरा दोस्ता है, बेलकुल देखे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, कि से तरीके से ज्चन हैं, उनको जुनुक्सान भूगत ना पढ़ रहा है, क्योंकि क्रोर्डों रूपे का जो नुक्सान है, वो लोगों को यहाँ के लिए.